और स्प्लेंडर प्लस BS6 bike हो या फिर 2015 के बाद की जो भी बाइक है, जो मैकेनिक है उसको जो है ये गेज की जरूरत पड़ती है। जो सबसे छोटा नंबर है 0.03, ठीक है, जैसे ये इस गेज के अंदर दिया गया है 0.03। इस नंबर की जरूरत जो होती है एक मैकेनिक को, जो महिंद्रा सेंचुरो बाइक है उसके अंदर जरूरत पड़ती है। सबसे छोटा नंबर जो लगता है बाइक के अंदर, कोई सी बाइक है आप, सबसे जो छोटा नंबर लगेगा वो महिंद्रा सेंचुरो के अंदर लगेगा, ठीक है। यदि आप एक मैकेनिक है तो आपके पास ये गेज तो होनी चाहिए। ये मेरे पास जो है इन साइज के गेज है, यदि आप ये खरीदना चाहते हैं, ये बिल्कुल एक्यूरेट है, सही बिल्कुल सेटिंग करती है, तो आप इसको मंगा सकते हैं। मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल दूंगा ताकि आप इसको मंगा सकें। तो यदि किसी भाई के पास ये गेज नहीं है और वो घर पर अपनी स्प्लेंडर प्लस की सेटिंग करना चाहता है, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, यदि आपको सेटिंग करना है इस ब्लेड के साथ तो वो किस मॉडल की होगी। देखिए दोस्तों, जो स्प्लेंडर प्लस जिस बाइक के अंदर ये छोटा कवर लगा होगा यहाँ पर, ठीक है, ये जो कवर है यहाँ से कटा होगा, कोई सी बाइक आए आपके पास हीरो की स्प्लेंडर प्लस, तो उसके अंदर आपको कटे हुए छोटे हिस्से में 0.10 mm का जो गेज है वो यूज करना है, ठीक है। और यदि वो पूरा कवर है, ये कटा हुआ नहीं है, तो उस स्प्लेंडर प्लस के अंदर आपको 0.05 नंबर की गेज का यूज करना है। तो एक छोटा सा ये पहचान है। तो यदि आपके पास ये कटा हुआ कवर है, ठीक है, तो आप लोग जो है ये जो सेविंग ब्लेड होता है उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। मैं आपको इसको चेक करके दिखाता हूँ और इस बाइक की सेटिंग करके भी दिखाऊंगा। तो पहले मैं आपको ये जो सेविंग ब्लेड है उसको चेक करके दिखाता हूँ ये सही है नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आप, तो गाइज मैं आपको चेक कराता हूँ। यहाँ थोड़ा मेरी शॉप पे थोड़ा शोर है, शायद आपको थोड़ा दिक्कत हो। ये ब्लेड हम लेते हैं, ठीक है, और इसको यहाँ पर देखते हैं ये कितना साइज है इसका, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको घुमाएंगे और घुमाने के बाद जो है इस तरह से 2 या 3 बार इसको ऐसे घुमाएंगे। तो यहाँ पे देखिए इस जो सेविंग ब्लेड का साइज है वो है 0.010 mm। जो आप स्प्लेंडर प्लस या किसी भी बाइक में, जैसे जो प्लेटिना इलेक्ट्रिक स्टार्ट है, ठीक है, ES bike है, उसके अंदर भी ये सेविंग ब्लेड काम करेगा। जहाँ जहाँ पर आपको 0.10 mm का गेज की जरूरत पड़ेगी, यदि आपके पास नहीं है तो आप इस सेविंग ब्लेड का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए मैं सेविंग ब्लेड के द्वारा इस स्प्लेंडर प्लस की जो साउंड है टैपेट की वो सेट करके आपको दिखाता हूँ। पहले मैं आपको इस बाइक की जो साउंड है वो सुनाता हूँ। यहाँ पर हम बाइक को स्टार्ट करते हैं और साउंड सुनाऊंगा आपको मैं। तो गाइस अब साउंड सुनिए।
तो गाइज आप साउंड सुन सकते हैं, इस BS6 bike के अंदर ये साउंड आ रही है, ठीक है। तो अब जो है हम आपको इस सेविंग ब्लेड के द्वारा बिना गेज के जो है सेटिंग करके दिखाएंगे। हम ये जो कवर है उसको खोल लेते हैं। तो उसके लिए आपको इस तरह का एक टूल चाहिए, ठीक है। इस पर लगाएंगे और उसको कवर को खोलेंगे, क्योंकि अब यहाँ पर जो है हमें इसका Tappet सेटिंग करने से पहले सबसे पहले जो है इसको जो मैग्नेट है वो टॉप पे करना पड़ेगा, ठीक है। हम दूसरी साइड में चलते हैं। जब हम दूसरी साइड में आ चुके हैं, यहाँ पर आपको एक 6 mm की जो एलन की है उसकी जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर ये एक बोल्ट लगा होता है, उसको आपको खोल लेना है। अब यहाँ पर भी एक मुश्किल है दोस्तों, क्योंकि जो पहले बाइक आती थी उसके अंदर यहाँ पर एक बोल्ट लगा होता था जिसको हम घुमा के यहाँ पर जो मैग्नेट है उसको टॉप पोजीशन पर कर लेते थे। लेकिन अब दिक्कत ये है अब कैसे करें। तो अब आपके पास एक ही तरीका है दोस्तों जो मैं आपको बता रहा हूँ। तो आपको जो है ये साइड प्लेट जो है ये खोल लेनी है दूसरी साइड से। तो हम इस साइड प्लेट को दूसरी साइड से खोल लेते हैं। तो जैसे हम इसको खोलेंगे तो ये जो कवर है ये हमारा निकल जाएगा, ठीक है। तो अब हमें इसकी टैपेट की सेटिंग करनी है, इसको टॉप पोजीशन पे करना है। देखिए अब वो कैसे करेंगे वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो गाइज आपको यहाँ पर एक 8 mm की सॉकेट लेनी है, तो उसके द्वारा जो है इसको घुमाना है, ठीक है। अब इसको हम लूज पोजीशन में नहीं घुमाएंगे, टाइट पोजीशन में ही घुमाएंगे ताकि ये जो बोल्ट है वो खुले नहीं। और ये जो मार्क है, ये जो मार्क है उसको हमें इसकी सीध में करना है, ठीक है, ताकि जल्दी से हमें जो ये टॉप पोजीशन है वो मिल सके। तो हम आपको एक बार घुमा के दिखाते हैं, घुमा के दिखा दें। तो देखिए इस तरह से आपको घुमाना है और उस कट को वहां पे लेके जाना है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखते हैं टॉप आता है नहीं, ठीक है। तो हम वहां से आगे पीछे करके इसको टॉप को सेट करेंगे। चलो भाई यहाँ देख, घुमा, यहाँ चेक कर, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने इसको यहाँ से एडजस्ट करके आगे पीछे हल्का सा घुमा के जो है इसको यहाँ पर टी पोजीशन पर रोक दिया है, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको सेटिंग करेंगे। तो अब करते हैं इसकी टैपेट की सेटिंग। चलिए दूसरी साइड से चल के इसको टैपेट की सेटिंग करते हैं। ये इस तरह की प्ले होती है, ठीक है। उसको ही हमें एडजस्ट करना होता है। जो नीचे है ये वाल पे टच होता है, इसको एडजस्ट करेंगे तो पिकअप भी बढ़िया मिलेगा और माइलेज भी बढ़िया मिलेगी, ठीक है। और बाइक जो है वो बंद भी नहीं होगी। तो इसकी सेटिंग कर लेते हैं इस ब्लेड के द्वारा। तो आपको यहाँ पर एक 9 mm का पाना लेना है और इसको जो है लूज करना है इस तरह से।
इस तरह से आपको इस नट को लूज करना है, ठीक है। और नट को लूज करके इस तरह से ये जो ब्लेड है, या फिर आपके पास ये जो यदि ये गेज है तो अच्छी बात है, और यदि नहीं है तो आप एक सेविंग ब्लेड लीजिए। और Splendor plus BS6 bike हो या फिर 2015 के बाद की जो भी बाइक है हीरो की स्प्लेंडर प्लस 2015 मॉडल के बाद, उसके अंदर आपको इस ब्लेड का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो हमें जो है इस वाल के बीच में इसको इस तरह से रखना है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा जूम करके आपको दिखाता हूँ। इस तरह से आपको इसके बीच में रखना है, ठीक है। देखिए ये फ्री घूम रहा है इस समय, सॉरी जो इसके बीच में जो है ये वाल और टैपेट के बीच में फ्री चल रहा है इस तरह से। तो अब हम इसको एडजस्ट करेंगे। तो हमें यहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी ये टैपेट एडजस्टर टूल की, ये इस तरह का होता है, और उसके द्वारा जो है हम इसको टाइट करेंगे। टाइट हमें इस हिसाब से करना है दोस्तों कि जो ये जो ब्लेड है वो फ्री भी रहना चाहिए और लूज भी नहीं रहना चाहिए। तो उसको आप इस तरह से सेटिंग कर लें। देखिए आपके सामने जो है मैं इसको दिखा रहा हूँ। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर टाइट कर देते हैं तो जो ब्लेड है वो अंदर टाइट हो जाता है, वो बाहर नहीं आ रहा, ठीक है। तो हमें जो है इसको इस हिसाब से लूज करना है ताकि ये ब्लेड जो है आसानी से बाहर भी आ जाए और टाइट भी ना रहे। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो है ये जो इसके अंदर ब्लेड है वो आसानी से आगे पीछे होने लगा है। अब इसको थोड़ा सा टाइट और कर देंगे तो ये रुक जाता है, और इसको यहाँ पर हम एडजस्ट कर लेते हैं, ठीक है, ये सही है। और इस नट को जो है यहाँ से हम इसको टाइट कर देंगे, ठीक है। अब टाइट कैसे करना है वो भी देख लीजिए। जब आप इसको एडजस्ट कर लें तो आपको जो है ये पाना इसके बीच में ऐसे लगाना है, और जहाँ पर आपने इसको सेट किया है वहाँ पर ये जो पुलर है उसको हिलने नहीं देना है। आपको एक अच्छे तरीके से इसको पकड़ लेना है, इस तरह पकड़ लेना है, और जो ये नट है केवल उसको टाइट करना है, जो अंदर बोल्ट है उसको नहीं छोड़ना है, उसको वहीं रोक लें और इसको अच्छे तरीके से जो है वो टाइट कर लें। जब ये पूरा टाइट हो जाए तो एक बार चेक करें ये ब्लेड अंदर क्रॉस हो रहा है नहीं, तो ये चल रहा है अंदर, ठीक है, ये आसानी से निकल रहा है और हम इसको निकाल लेते हैं। अब जो ये गेज है उसके द्वारा भी मैं आपको ये चेक करा देता हूँ। ये जो गेज है, क्योंकि जो FI bike है उसके अंदर ये 0.010 mm का हमें इस तरह से एडजस्ट करना है, और इसके बीच में वैसे ही मैं इसको डाल देता हूँ।
और चेक कर लेता हूँ। तो ये गेज भी हम चेक कर लेते हैं। तो गेज को इस तरह से चेक करते हैं। देखिए दोस्तों, ये गेज इस तरह से बीच से जानी चाहिए, ठीक है। अब हमने जो है इसकी सेटिंग कर दी है इस गेज के हिसाब से और इस सेविंग ब्लेड के हिसाब से, दोनों के हिसाब से ये बिल्कुल सेट है। अब हम इसको स्टार्ट करके देखेंगे और इसकी फ्लेज चेक करेंगे। यहाँ पे देखिए जो ये हिल रहा था अभी बिल्कुल मामूली सा ही हिल रहा है, ठीक है। सेविंग ब्लेड का इस्तेमाल करके जो है, इस ब्लेड का इस्तेमाल करके जो है इस बाइक की जो साउंड थी टैपेट की, उसको आपको सेट करके दिखा दिया है। तो आप यदि एक आम नागरिक हैं तो आप इस तरह से एक सेविंग ब्लेड का इस्तेमाल करके भी दोस्तों इस बाइक की जो साउंड है उसको ठीक कर सकते हैं। तो गाइस इसी के साथ दीजिए अनुमति। जय हिंद, वंदे मातरम, हर हर महादेव।